सजना सवरना किसी अच्छा नहीं लगता आज के पॉलुशन में अपना चहरा वचा बाल का खयाल कैसे रखे हमें कौन सा मेकप सूट करता है, कौन से मौसम में किस तरह का मेकप करे शादी ओकेजन हो या रेगुलर मेकप कैसे करे और कैसे मेंटेन करे अपनी खुबसूरती के बारे में क्या समस्या है एसी हर समस्या का हाल जानिये खुबसूरत प्रोग्राम में खुबसूरती के साथ नवी मुंबई आवाज की पेशकर्ष खुबसूरत तमस्ते दोस्तों खुबसूरत इस प्रोग्राम में आपका स्वागत है आज का हमारा विशे है दोस्तों बदलता हुआ मौसम बदलते हुए मौसम में हमारी तवच्छा और हमारे बाल, इनमें हम लोग किस तरह के प्रॉब्लम्स पेस करते हैं, और उनको हमको कैसे ट्रीट करना है, यह आज के एपिसोड में हम लोग देखेंगे, आज का हमारा विशय है रूसी, रूसी याने डैंडरफ, डैंडरफ भी जो इसकाउरी तो जाता है, जैसे के ट्राइ सकेल्फ होता है तो इस स्में ट्रामी निंकलते है उसको भी działa finest कभी मोहत ज्यादा analyche cell होता है, उसमें डािंडर होता है, पंगल इंफेक्शन से रान रफ होता है, और जो नाचेबल होती है, जो बहुत फास्ट उती है, उसकी व को लगता है कि वो डांडरफ है तो इस प्रकार के डांडरफ होते हैं और जबी सीजन चेंज होता है तो हमारी जो स्कैल्प की जो हमारा स्कैल्प है उसमें भी चेंजे साते हैं या तो बहुत ज्यादा ड्राइ होता है या बहुत ज्यादा ओली होता है यह जो सीजनल चेंज ह होता है इसकी वैसे बालों में बहुत ज्यादा रूखापन या ओईलीने साने की वैसे डैंडर इसके लिए होता है क्यूंकि बहुत ज्यादा उईल सिक्रेशन होता है जब ही हम लोग summer में shift होते हैं, winter season से summer season में shift होते हैं, उस time atmosphere बहुत ज्यादा humid होता है, humid होने की वैसे oil secretion ज्यादा होता है, जो बहुत ज्यादा natural है, उसकी वैसे dandruff हो जाता है, जो 10-15 days का जो gap होता है, उसमें dandruff बहुत ज्यादा normal है, जो होता है, तो यह दो प्रकार होते है, season जब change होता है, तो यह ऐसे dandruff होता है, कभी-कभी दोस्तों, ऐसे होता है कि हमारी जो cell की growth है, वो किसी-किसी बहुत ज्यादा होती है, बहुत fast होती है, तो उसकी वज़े से सेल growth होता है, बहुत fast होता है, उसकी वैसे भी आमको लगता है, कि ऐसे dandruff होँआ है, तो यह दृंडू नहीं होता है, तो ऑफास तल ग्रोथ है जो बहुत natural है, या तो कभी-कभी बाद हम एक रीजन निद्ध यह एक रीजन है तो दोस्तों यह जो डंडर ए यह हाइजीन यह कोई हाइजीन से रिलेटेड नहीं है यह किसी को भी हो सकता है क्योंकि अगर dryness है तो dryness बढ़ गया तो scalp मैंसे flex निकल रहे है तो dandruff है तो इसके वैसे यह hygiene से related नहीं है बट येस ऑफकोर्स dandruff होने के बाद हमको ज्यादा extra care करनी है के बाल हमको काफी अच्छे से massage करके wash करने है ताकि वो जो अगर fungus से है या फिर dry प्लेकी है या फिर बहुत extra oil की वैसे है तो अची तरह से नेकल जाए इसके लिए जो मार्केट में शैंपू जाते हैं काफी तरीके के शैंपू आते हैं पर कौन सा शैंपू यूज करना है यह आपको कैसे पैचानना है यह आपको तभी आप अच्छा आपको रिजल्ट मिले जाए यह बहुत ज्यादा स्केल यह स्केल्फ लाए यह पिर फंगल इंफेक्षिन अगर फंगल इंफेक्षिन है तो आपको एकस्पार्ट याने डौक्टर की सला ही लेनी पड़ेगी फंगल या बैक्टेरिया उसमें जो है वो क्योर करने के लिए दवाई लेनी पड़ेगे अगर आपका ड्राई और ओईली स्कैल्प का डांटरफ है तो उसके शैंपूज भी डांटरफ शैंपूज ही पर थोड़े अलग अलग अलगाएंगे तो आ या फिर बहुत अच्छे सेलों प्रीक्मेंट्स भी होते हैं डांटरफ ट्रीक्मेंट्स जो क्या आप कर सकते हैं तो दोसो दांटरफ कंटेजियस नहीं है और यह नहीं हाईजीन रिलेटेड है यह स्काल्प के कुछ क्रॉबलम है यह बहुत राई या ओली स्कीन होने के व जान्सेज है तो उसको लोग समझते हैं कि यह डांटरफ है पर अग्चुली इसके लिए आपको तो डॉक्टर के पास जाके बकाईदा उसके ट्रीटमेंट लेना काफी ज़रूरी होता है इसके लिए आपको डॉक्टर को फॉलो कर सकते हैं यह तो हो गया कि डांटरफ क्य अगले सेक्शन में हम लोग देखेंगे कि डांटरफ कैसे दिखता है और उसके लिए हैर वाश कैसे करना है आपको बहुत सही तरीके से पहले से बालों को अच्छी तरह से गीला कर ले डांटरफ अगर हो गया है तो शैंपूइंग आपका कैसे होना चाहिए अगर कोई भी जो दांटरफ कंटरोल शैंपू है उसको अच्छी तरह से डाइलूट करें पानी के साथ इसको स्कैल्प के उपर डाल के 2 से 3 मिनिट अच्छे से मसाज करें मसाज करने से जो फ्लेक्स है वो अच्छी तरह से छूट जाएंगे और जो प्रड़क्ट अपके बालों वालों के अंदर जारह है, मैसाज हो रहा है उसको वकाइदा आपको तीन से चार मिनिट डेने हैं क्यूंकि उसमें जो मेडिसिन्स है उनको जो एक्टिव इंक्रीडियन्ट से उनको काम करने के लिए अटलीस तीन से चार मिनिट देने चाहिए गर आप तुरंट वाश कर लें अगर बहुत नॉर्मल सा कम है या स्टार्ट है अभी डैंडर्फ की तो हफते में दो बारा डैंडर्फ शैंपू को यूज कर सकते हैं बहुत एक्सेस यूज करने से आपको ड्राइनेस भी आ सकता है यह ज़रूर ध्यान में रखें अपने फिंगर टिप से आप सेर्कुलर मोशन में दीरे-दीरे मस्याज करेंगे हलका प्रेशर आप दे सकते हैं ताकि रूसी जो है अच्छे से निकल जाए दो से तीन मिनिट आपको मस्याज करना है यांडरप की वज़े से जो इचिंग होती है तो आप नाखून से स्क्रैच ना करें स्कैल्प को प्रेशर आपको आईये मिलते हैं अगले सेशन में The Bharat Infra Group कि इक विस्तर इस कि अविधिने लुके अपने लुकेत in the delightfully welcoming land Shilpata, surrounded by charming vistas, verdant hillocks and playful brooks. मेरा आपविस्टाइस अविस्टारा इज हो उफ फज्टी और स्वी। को और रिजह जिए व्यट वे लुट्स बीज்चिए। दिखली गिजिज्ट जाति अजयाने कि जुटिवर्चेहिंग्ट झाली अखनी इपद्ट अटार्म गजट में रिध वर एक रेंचे अज़ का तेज़ अज़ गूर्ज चाश्ज लेग लेग अदिध के लिद्सी अज़ जुजिव दिपेटर अर्या उयर वाद विल्योंग्स अिज़ एंचे लिए का लगली खिली दिज़ कर दिदी when you're busy the entrance lobby resonates perfectly with the elements and boldness of the exterior welcome home show living room plays host to a jovial interplay between sunlight and air enjoy the sizzling savory goodness of great food में प्राजी चिजिए किछी किजए रिलाख सेश विव इन एंप बदेडिटी लिए व्ल真 वेजिए प्रेस्ट वे चक्षिछ इन ए सब्स वार्टरूर्प्स टे बेड़ादर शबस्ट उड़ किव ट्री इन प्रेस्ट्य न स्ट्राइट प्रयाट में प्रेजिए देश अनी बिश्मातील खडा मोधिन वर लख्षथ हे उता तूंकि तूंकि तो जा शहरा ग्रहता तेंचा विष्माती आहे का तूंखाला देश अनी विष्वाची आहे तर आपना शहरा चा आवाज नवी मुंभाई आवाज और आप्र पोर्ट एक्सेश्य आप्सेश्बॉ यूर्डीम है आप एकुनोमिकल प्रइस इस वार अवेलब महंगे के बगल में सस्था, में तूके नस्थी क्रास्था अ थॉस्ट अ बेंपर के बुलिद इस ब्लुदिग अ शूट्च्छिन एरिहंद शबकर केस् स्टर्च्ट शबाइची ही ट्रॉज्ब अन्शुला एंशुला कर देगे की अ अबंटाजिकली के टी सिसकी के टेड़ अन्शुला की डिचल्स च momentos k graduates त्लोचा रेलवे स्टेश्टिस अपिती हैं पिती ही अविज अवे इंटेश्ट ली कि अवे उलेंगे अवे नहीं भून अवे पूंड in 5 km is a way from Mumbai Pune expressway a mini township with twenty five buildings adding up to four hundred eighty eight प्रण्स एच बीडिज इस तिल्ट प्रस व्टरी विट वन तो और फ्री पह्क अपर्टम्स इखिरियर सेफ अर्यन अच्रूला विल तर्ण्स पूर्ट एम ड्रीम विल तो त्रीम वे आप्राविक कर्याएंग साल वैल बधिजए और फोलिव बार्ण और जोटवलाइंगी वे देशाइन ने बुड़किन अ शार आव्याईंग गौर्टोंख नही कंब में ऩ। अप़ी श्तम अच्रेश प्रॉलिक एंट अभल पन अनर्ल रोड सा वेल लीट विवेरनमेंट फ्रेंज ज़द्टे स्थचेटम प्रेश प्रॉफ्ट्म बान वार प्रिक्षा प्रॉफंट इस तो लेड़ी लिए इर्यांग अर्यंद अन्षूला झिजज आजोविंग इन आट आट शूले, देटेस जोल मेंटेंट अडली ऑ्दाल थी पूल प्रिकलक जूबस्त पक्तिवपन बहुत्व थूबस्तों काड़ницы कास्ट जाओाओब की जोगिंजू अजाइटकट यहारिपन लोग चिल्न तो कि उरोली लोग इंटेहून स्वीजज के वराख्यों और अमृटर इज जबता है। हुई। ए सेंहीं हुई इज़ hellu है। इससांट प्राफं duasár है। wash away toxins in the steam room a special children's game room and activity area airy spacious apartments at reasonable price an irresistible offer नहेंगे के बगल में सस्ता Metro के नस्डीक रास्ता अरीहंत अंशूला convenience and luxury at reasonable price तो दोस्तों देखते हैं के बदलते हुए मौसम में जो डाइंटर्फ होता है उसको हम लोग कैसे ट्रीट करें सबसे बहुत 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 जो डाइंटर्फ ट्रीक करने के लिए दवाही होगी तो वह अलोवेरा जेल है अलोवेरा तो आज कल किसी के भी वर्में या फिर पौदों में आसानी से आपको मिल जाएगा अलोवेरा जेल एक बहुत अच्छा का मॉइश्यराइजर है अगर आपको ड्राइ डैंटर्फ है तो वह मॉइश्यराइजर की तरह काम करेगा अगर फंगल इंफेक्शन है थोड़ी बहुत तो उसको भी क्यूर करेगा उसमें एंटी बैक्टरियल एफेक्ट्स है और दूसरा अगर आपको ऑईली स्कैल्प का डैंटर्फ है तो आप अलो वेरा में मेथी सीड्स भी को के उसको अच्छी तरह से मिक्सर में पीस के स्कैल्प में अधा गंडा लगा के रखिए और फिर वाश कर दीजिए तो यह ओली स्कैल्प के डैंटर्फ को भी ट्रीट करेगा अगर आपका स्कैल्प बहुत ज्याद करने के लिए तो वैसा बिल्कुल नहीं करें क्यूंकि आपका डैंटर्फ होने की वज़े से और अल्रेडी स्कैल्प बहुत ज्यादा इरिटेटेड है उसमें आप इचिंग होता है तो आप हुझली करते हो तो अगर स्क्रैचिस वगरा आये हैं तो बेकिंग सोडा से उसम बेकिंग सोडा जैसे प्रोड़क्त बहुत संबाल के यूज करने चाहिए अगर बहुत ओली डैंटर्फ है तो आप नीम्बू या दही का इस्तेमाल कर सकते हो मेथी सीड पाउडर डालके और या तो आप अलोवेरा तो हमेशा यूज कर सकते हो तो यह होगे दोस्तों होम जो बहुत ज्यादा सेफ आप घर में बहुत असानी से कर सकते हो नो साइड इफेक्स आइए मिलते हैं अगले सेशन में यूज कर सकते हो यूज कर सेथने सेड़ कर सकते हैं हूज हाओ फिश्टेश प्रविश कर सकते हैं इक और जिए गले सब्सट्राइब आप ब्रूबूप यूज हैं में वेवेट वेश्टाबने के यहाँ निए ट्टरव में। अजिन वी दिए कोई अक्राइब। इंड डिलिए वेलकिंगे वेल्कुमिंग अजिय। पट्टर श्रांद बाइंग अजिए देट्ट अजिए अजिए विडियोंग सुर्णब्स The Newborn can enjoy their own little kid's pool The exclusive Play Zone keeps the kids entertained Dine in style at the banquet hall Catch up with friends all over a game of cards Catch the latest Bollywood flick in the exclusive movie theatre try your hands at billions squash there is a daycare centre at ecovistas to ensure that your little ones are looked after even when you're busy the entrance lobby resonates perfectly with the elegance and boldness of the exteriors welcome home your living room plays host to a jovial interplay between sunlight and air enjoy the sizzling savory goodness of great food prepared impeccably in the stylish kitchen relax and refresh in the spacious bedrooms feel enamored by the designer fixtures in your bathroom live your life in a new lifestyle weave the delicate tapestry of life with precious moments be a witness to the blissful vista serenading your being listen to the soulful whispers of a gentle breeze gaze upon a perfect evening from your home to Bharat Infra's ecovistas your green haven Shimon Shabarata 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 मेहंगे के बगल में सस्ता, में ट्रो के नस्टी क्रास्ता A trusted name for decades in building and construction, Arihan Superstructures launches its premium project, Arihan Anshula Strategically located near upcoming Metro Station, Arihan Anshula is also in close proximity to Taloja Railway Station this advantageous location is just 15 minutes away from the proposed Navi Mumbai Airport and only five kilometers away from Mumbai Pune Expressway a mini township with 25 buildings adding up to 488 flags each building is tilt plus four-story with one two and three BHK apartments the exteriors of Ariyant Anshula will transport you into a dream world security checks conducted with external cameras well-designed and thoughtfully planned the elevation is extraordinary a township that stands out with pure acrylic external paint the well-planned internal roads are well-lit environment-friendly with proper sewage treatment plant and water purifying system live a healthy life in Ariyant Anshula live a healthy life in Ariyant Anshula besides the well-maintained adult swimming pool walk through beautiful landscaped gardens enjoy walking on designer pathways allow children to grow in their own space create treasurable memories when celebrating occasions in the community hall workout at state-of-the-art gymnasium wash away toxins in the steam room a special children's game room and activity area airy spacious apartments at reasonable price an irresistible offer mehengi ke bagal mein sasta metro ke nazdeek raasta Ariyant Anshula Ariyant Anshula convenience and luxury at reasonable price really like a cool place झाल झाल नमस्ते दोस्तों, फिर से एक बार स्वागत है, सवाल जवाब के सेशन में, तो हम लोग आपके सवाल होंगे, हमारे चवाब होंगे, तो डाइंटर्फ इस विशे पे लोगों क्या दिक्कत आती है, उनके जान लेते हैं कि सवाल क्या है, और हम चवाब देंगे, वाशी से त सवाल यह है, कि क्या डाइंटर्फ एक दूसरे को एक दूसरे की वैसे हो सकता है, तो दोस्तों, अगर आप आपका टावल या कोम किसी के साथ यूज करते हैं, आगर आपको फंगल इंफेक्शन है, तो वो नहीं करना चाहिए, अगर ये डूटू हाइजीन रिलेटेड ये डूसरे को सकता है, पर ये स्कैल्प का अगर ड्राइनेस या फिर ओईलीनेस की वैसे है, तो एक दूसरे को नहीं हो सकता, पर फिर भी हाईजीन मेंटेन के लिए आप एक दूसरे की चीजे इस्सेमाल ना करें, ये ही बहतर है, अगला सवाल है ने रूल से कश्मीरा का, तो कश्मीरा इनका सवाल है कि उनका जो डाइनरफ है, जब शैंपू यूज करते हैं उस दोरा निकल जाता है, जैसे ही वो डाइनरफ का शैंपू बन कर देते हैं, तो डाइनरफ वापस चालू हो जाता है, और बहुत ज़्यादा ड्राइनेस आ जाता है, या फिर कवर नह इसके लिए आपको एक बार डॉक्टर से कंसल्ट करना पड़ेगा कि फंगल इंफेक्शन है किस तरह का है तो उसको क्या ट्रीट करेगा कौन सा शैंपू यूज करना पड़ेगा क्योंकि ये ड्राय और ओईली स्काल का प्रॉब्लम में ये फंगस का प्रॉब्लम है तो आप को एक बार डॉक्टर से कंसल्ट करना पड़ेगा फंगस है तो कौनसा शैंपू यूज करें कि आपका शैंपू कही न कहीं गलत जा रहा है इसके वैसे आपको विजर्स नहीं मिल रहे है अगला सवाल एक उपर खरना से मंदीरा पूछ रहे हैं मंदीरा ऐसे पूछ रहे है कि उसका बहुत ज्यादा ओईली स्केल्प ओईली डैंडर उनको हमेशा होता रहता है तो वह कैसे उसको ट्रीट करें शैंपू करने के बावजूर अगर फ्लेक्स नहीं असानी से निकल गए वंदीरा होम रेमेडीज में आप ऐसे कर सकते हो जब आप डैंडर शैंपू यहां देखा कि जो के अज़ शैंडर यहां तो फ्लेक्स जो है ओईली स्केल्प में जो चीपके बैठ है वह बहुत असानी से निकल जाएंगे और आपको काफी हद तक उसका फाइथा होगा तो यह थे आपके सवालों के जबाब आज हमने देखा कि दैंडर यह रूसी क्य तो अगले एपिसोड में हम लोग लेके आएंगे वापस बदलते हुए मौसम में और कौन से कौन से प्रॉबलम जाते हैं और देखेंगे उसके रिलेटेड कुछ टिप्स और आपके समाल चबाब तो दोस्तो आज का एपिसोड हम यहीं पर समाप करते हैं फिर से एक बार वापस मिलेंगे अगले एपिसोड में नया कुछ विशय लेके तो दोस्तो बने रहिए खूब सुरत और देखते रहिए खूब सुरत सजना सवरना किसे अच्छा नहीं लगता आज के पॉलुशन में अपना चेहरा वचा बाल का खयार कैसे रखें हमें कौन सा मेकप सूट करता है कौन से मौसम में किस तरह का मेकप करें शादी ओकेजन हो या रेगुलर मेकप कैसे करें और कैसे मेंटेन करें अपनी खुबसूरती के बारे में क्या समस्या है ऐसी हर समस्या का हाल जानिये खुबसूरत प्रोग्राम में खुबसूरती के साथ नवी मुंबई आवाज की पेशकर खुबसूरत अपनी खुबसूरत प्रोग्राम में खुबसूरत प्रोग्राम में खुबसूरत